दोस्तों, आपको बता दें कि प्राचीन काल के अंदर भारत को सोने की चिड़िया के नाम से जाना जाता था। और पहले के लोग क्या करते थे कि अपने पास बहुत सारे सोने और चांदी के सिक्कों को छुपा कर रखा करते थे। उस समय क्या होता था कि आज की तरह बैंक नहीं हुआ करते थे। प्राचीन काल की बात है, हमारे पास में ही एक बूढ़ी महिला थी। उस महिला के बारे में कहा जाता था कि उसके पास बहुत सारे चांदी के सिक्के थे। एक बार क्या हुआ कि काफ़ी अधिक बारिश हुई और दीवार के अंदर उसने चांदी के सिक्कों को दबा रखा था, तो किसी वजह से वह दीवार गिर गई और चांदी के सिक्के आंगन के अंदर बिखर गए। ये सिर्फ एक घटना नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारी घटनाएं प्रकाश के अंदर आती रहती हैं जिसके अंदर गड़े धन के मिलने के बारे में जानकारी मिलती है। लेकिन यदि आपको गड़ा धन मिल जाता है तो आपको किसी को बताना नहीं है, वरना सरकार आपके धन को छीन सकती है और आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। और कई बार गड़ा धन आसानी से मिल जाता है और लोग दूसरों को बता देते हैं, तो ऐसी स्थिति के अंदर कुछ भी फायदा नहीं होता है। असल में हर जगहों पर गड़ा धन नहीं होता है, कुछ खास जगह होती है जहां पर गड़ा धन होने के संकेत आपको मिल सकते हैं, लेकिन उनका भी पता लगाना कोई आसान काम नहीं है। हम आपको यहाँ पर कुछ टिप्स और ट्रिक दे रहे हैं जिसकी मदद से यदि आपके आसपास कहीं पर गड़ा धन है तो उसका पता लगा सकते हैं। लेकिन खुद किसी के धोखे के शिकार होने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग इस प्रकार के होते हैं जो कि आपको गड़े धन के नाम से लूट सकते हैं। तो इस तरह तरह के लोगों से आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। नंबर वन, जमीन में गड़ा धन देखने का मंत्र। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको गड़े धन के मंत्र के बारे में बता रहे हैं। दोस्तों, यदि आप गड़े धन के मंत्र को प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको नीचे दिए गए मंत्र की एक माला रात को सोने से पहले करनी होगी और ऐसा आपको रोजाना तब तक करना होगा जब तक कि आपको गड़ा धन का पता नहीं चल जाता है। ओम ह्री पद्मावती देवी त्रैलोक्य वार्ता कथये कथये ह्री स्वाहा। नंबर टू, जमीन में गड़ा धन देखने का उपाय पक्षी। दोस्तों, आपको बता दें कि जिस जमीन पर बाज, कौवा या बगुला और अन्य बहुत सारे पक्षी बैठते हैं तो इसका मतलब ये हो सकता है कि वहां पर गड़ा धन हो सकता है। हालांकि यह तय नहीं है कि वहां पर गड़ा धन हो ही, लेकिन इस प्रकार की मान्यता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो अपने आसपास इस तरह की जगह के बारे में खोज करें जिससे कि आपको पता चलेगा कि गाढ़ा धन है या फिर नहीं है। नंबर थ्री, शत्रु और मित्र पक्षी का एक साथ बैठना। दोस्तों, यदि कहीं पर आप देखते हैं कि किसी पेड़ पर बाज और कबूतर दो शत्रु पक्षी एक साथ आपको बैठे दिखते हैं तो वहां पर गड़ा धन जरूर ही होता है। इस तरह की मान्यताएं हैं। हालांकि वहां पर यदि बहुत सारे पेड़ हैं और बस एक ही पेड़ पर यह होता है तो इसका मतलब ये है कि वहां पर गड़ा धन होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। नंबर फोर, काले सर्प यदि कहीं पर रहता है तो वहां गड़ा धन हो सकता है। दोस्तों, ये बहुत ही बड़ी मान्यता है।
कहा जाता है कि यदि कहीं पर काला सर्प रहता है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि वहाँ पर गड़ा धन हो। माना जाता है कि यदि कोई इंसान अपने गड़े धन को यूँ ही छोड़कर मर जाता है और वासना उसके अंदर रह जाती है तो वह अपने गड़े धन की रक्षा करने के लिए सर्प योनि के अंदर जन्म लेता है और उसके बाद गड़े धन को प्राप्त करने का काम करता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। इसलिए अक्सर कहा जाता है कि जिन स्थानों पर काला सर्प रहता है वहां पर गड़ा धन होने के चांस काफ़ी अधिक होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। जमीन में फूल जैसी सुगंध का आना गड़ा धन होने के संकेत और मंत्र। दोस्तों, यदि आपको किसी खास जगह पर फूल जैसी सुगंध आती है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि वहां पर गड़ा धन हो। हालांकि इस तरह के धन को प्राप्त करना काफ़ी कठिन काम होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। नंबर सिक्स, गड़े धन के लिए हल्दी का प्रयोग। दोस्तों, हल्दी के बारे में आप अच्छी तरह से जानते ही हैं, क्योंकि हल्दी आपको काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। यदि आपको लगता है कि कहीं पर गड़ा धन हो सकता है तो फिर आपको हल्दी को काफ़ी मात्रा के अंदर पीस कर लाना है और उसके बाद हल्दी को उस जमीन के ऊपर छिड़क देना है जिस जगह पर गड़ा धन होने की उम्मीद है। और इस तरह से जब यदि हल्दी का रंग बदल जाता है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि आपके यहाँ पर गड़ा धन हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। ये हल्दी का काफ़ी छोटा प्रयोग है जिसको आप कर सकते हैं और ऐसा करने से संभव हो सकता है कि आपको गड़े धन के बारे में कुछ भी पता चल जाए। लेकिन जमीन की पहचान करना काफ़ी कठिन होता है जहां पर गड़ा धन होने की संभावनाएं काफ़ी अधिक हो। नंबर सेवन, मदार की जड़ से गड़ा धन प्राप्त करना। दोस्तों, मदार के बारे में आप अच्छी तरह से जानते ही हैं। आपको बता दें कि मदार की जड़ से भी आप गड़े धन को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको कुछ तांत्रिक प्रयोग करना होगा। इसके लिए आपको किसी ऐसे इंसान से संपर्क करना होगा जो कि चीज़ों के बारे में ठीक तरह से जानता हो। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। नंबर एट, गड़ा धन प्राप्त करने का मंत्र। गुरुवार के दिन शुभ मुहूर्त के दिन सायंकाल के दिन नदी और तालाब के किनारे जाना है और वहां पर बैठना, पश्चिम दिशा में मुख करके बैठना है। हकीक की माला से 108 बार जाप करना है और हर बार पानी में फूंक को मारना होगा और लोबान की धुनी देनी होगी। मंत्र जाप करके घर वापस आते हुए रेवड़ी निकाल करके किसी को देना है। जप करते समय जल से आवाज आएगी, कोई खड़ा हुआ दिखेगा और वो बताएगा कि कहाँ पर धन पड़ा है और आपको ये प्रयोग इकतालीस दिन तक करना होगा। बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम या बसीर खुदा कामिल पिरहस नफ्सी रहम कर मुझ पर अली मोहम्मद मुस्तफ़ा के वास्ते मैं होता हूँ मेहनत के आसिर खोल दे मुझ पर खजाने ख्वाजा वसीर दिन किब्रिया के वास्ते। नंबर नाइन, गड़ा धन को प्राप्त करने का सरल उपाय। दोस्तों, यदि आप गड़े धन को प्राप्त करना चाहते हैं तो यह उपाय कर सकते हैं।
यह आपके लिए काफ़ी अधिक फायदेमंद हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आपको कहीं पर गड़े धन की उम्मीद है तो आपको वहां पर यह टोटका करना होगा। एक लकड़ी की चौकी रखें, उस पर पान या पीपल का पत्ता रखकर उस पर एक सुपारी रखें। फिर हल्दी, कुमकुम, अक्षत और सुपारी रखकर घी का दीप आपको वहां पर जलाना होगा। चालीस दिन तक आपको ये सब करना होगा। उसके बाद आपको इन सब चीज़ों को पानी के अंदर बहा देना होगा और प्रार्थना करनी होगी कि यदि यहाँ पर गड़ा धन मौजूद है तो कोई आपको इसके बारे में संकेत दे। नंबर टेन, घी का दीपक जलाना चाहिए। दोस्तों, यदि आपको पता चलता है कि कहीं पर गड़ा धन है या फिर नहीं है तो आपको एक प्रयोग करना चाहिए। जिस स्थान पर गड़ा धन होने की उम्मीद है वहां पर शुद्ध घी का दीपक जलाया जाना चाहिए और एक लौंग को जलाना चाहिए। चालीस दिन प्रयोग करने के बाद आपको ये संकेत मिल जाएगा कि वहां पर गड़ा धन है या फिर नहीं है। सपने आदि के माध्यम से इसके बारे में संकेत मिल जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि प्राचीन काल के अंदर भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। इसका कारण ये था कि भारत के अंदर बहुत सारा खजाना था और यहाँ पर लोग काफ़ी अमीर थे। हालांकि इसके बारे में जानकारी नहीं है कि प्राचीन काल के अंदर लोग भारत में सोने को किस तरह से निकालते थे, लेकिन ये तय बात है कि आज के लोगों के पास इतना अधिक सोना नहीं मिलेगा जितना कि प्राचीन काल के लोगों के पास मिलता था। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। खैर, भारत के कुछ मंदिर भी थे जिनके पास अरबों खरबों का सोना हुआ करता था, लेकिन जब तक भारत के राजाओं का शासन था तब तक तो सब कुछ ठीक ही रहा, लेकिन जैसे ही विदेशी लोगों की नज़र भारत के ऊपर पड़ी तब उन्होंने भारत के अंदर आक्रमण करना शुरू कर दिया और उसके बाद भारत को लूटकर विदेश ले गए। कहा जाता है कि भारत पर आक्रमण करने वाला पहला सिकंदर था, उसके बाद चंगेज खां आया और इसी तरह से कई बार भारत को लूटा गया। ऐसे तो भारत के राजा आपस में कमजोर नहीं थे, लेकिन धर्म भ्रष्ट हो जाने की वजह से उनके अंदर फूट डाली गई ताकि वे आपस में लड़कर कमजोर हो जाएं और दूसरों को जीतने का मौका मिल जाए। सोमनाथ का मंदिर मोहम्मद गजनवी ने लूटा था और कहा जाता है कि इस मंदिर के अंदर इतना अधिक खजाना था कि गजनवी एक बार में इसको नहीं ले जा सकता था, इसलिए वो इसको लूटने के लिए कई बार आया था। इसके बारे में आपने इतिहास के अंदर अच्छी तरह से पढ़ा ही होगा। बिहार की सोनगिर गुफा में लाखों टन सोना आज भी रखा हुआ है। दक्षिण भारत के पद्मनाभ मंदिर में छिपा था पाँच लाख करोड़ का माल है और इस खजाने को गिनने के लिए कई तरह की मशीनें बुलाई गई थी। इसके अलावा और भी यहाँ पर खजाना है, लेकिन उसको निकाला नहीं जा सका क्योंकि डर है कि कुछ बुरा हो सकता है। खैर, इन सब चीज़ों से पता चलता है कि धरती के अंदर कई जगहों पर खजाना दबा हुआ है, लेकिन हमें इसके बारे में जानकारी नहीं है और हमारे पास इसको पता लगाने का कोई सटीक तरीका भी नहीं है।
आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। आपको बता दें कि इस धरती पर आज से पहले न जाने कितनी सभ्यताएं आई और चली गई। हम आज जिस गांव के अंदर रहते हैं वहां पर खेत और हर जगह पर घड़ों के टुकड़े मिलते हैं। कहा जाता है कि यहाँ पर कभी कुम्हार रहा करते थे, ये काफ़ी पुरानी बात है। असल में जो प्राचीन सभ्यताएं रहती थी उन्होंने भी धरती के अंदर कई जगहों पर अपने खजाने को दबाया होगा और किसी वजह से वे उसको भूल गई थी। अटलांटिक महासागर के बारे में ये कहा जाता है कि वहाँ पर कई सारे टन का खजाना है, लेकिन उसको निकालना हर किसी के बस की बात नहीं है। और आपको नहीं पता है कि आज भी धरती के अंदर करोड़ों की दौलत दबी पड़ी है, लेकिन हर किसी को ये खजाना मिलता नहीं है। अक्सर कुछ लोग काफ़ी किस्मत वाले होते हैं जिनको ये सब काफ़ी आसानी से मिल जाता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अक्सर आपको अखबारों और न्यूज के अंदर इस तरह के किस्से सुनने को मिलते हैं जिसके अंदर खुदाई को दौरान पुराना घड़ा मिला है और उसके अंदर चांदी के सिक्के या आभूषण होते हैं। तो इस तरह के खजाने को यदि कोई पा भी लेता है तो वह उसके बाद किसी को भी नहीं बताता है, क्योंकि उसका पता है कि यदि किसी को इसके बारे में पता चल गया तो उसके बाद उस खजाने को सरकार अपने अंडर में ले लेगी और उसके बाद उसको किसी तरह का कोई भी फायदा नहीं होने वाला है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। राजा महाराजा, पंडित पुरोहित और सेठजनों के पास प्राचीन काल के अंदर काफ़ी अधिक धन संपदा हुआ करती थी। वे अपनी धन संपदा की सुरक्षा के लिए उसको छिपाकर रखते थे। वे इसको जमीन के अंदर गाड़ देते थे और उसके ऊपर पेड़ भी कई बार लगा देते थे ताकि यह पता रहे कि उन्होंने धन को कहाँ पर छिपाया है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। इसके अलावा कई राजा लोग भी दुश्मन राजा से अपने खजाने को बचाने के लिए जमीन के अंदर गाड़ देते थे ताकि दुश्मन राजा को खजाना हाथ ना लगे। इसके अलावा प्राचीन काल के अंदर जानी चोर जैसे चोर भी हुआ करते थे जो कि खजाने को ही लुटने का काम करते थे और अपने लुटे हुए खजाने को कहीं पर छुपा देते थे ताकि किसी को इसके बारे में पता नहीं चले। इस तरह के जो खजाने होते हैं वे आमतौर पर कई बार खुदाई के अंदर मिलते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। जब भारत के अंदर विदेशी लोगों का आक्रमण बढ़ा तो उसके बाद देश के राजा अपने खजाने को यहाँ कहाँ पर जमीन के अंदर छुपा देते थे और विदेशी भारत के अंदर आते थे और कमजोर राजाओं को टारगेट करके उनके यहाँ से खजाने और स्त्री को लूट कर ले जाते थे। उसके बाद अंग्रेजों का समय आया तो नवाबों के पास काफ़ी अधिक धन हुआ करता था, खासकर सोना और चांदी। तो अंग्रेजों के डर से वे अपने सोने चांदी को घरों के अंदर तो रखते थे लेकिन उसको ज़मीन के अंदर छुपा देते थे या फिर कहीं पर गाड़ देते थे ताकि उनके खजाने के बारे में किसी को पता ना चल सके। आप इस बात को समझ सकते हैं। और बाद में इन खजाने दबाने वालों की तो मौत हो जाती थी और खजाना यूं ही कहीं पर दबा हुआ रह जाता था। नंबर इलेवन, किस्मत से मिलता है गड़ा धन। दोस्तों आपको बता दे दें कि किस्मत से ही गड़ा धन मिलता है।
बिना किस्मत के आपको गड़ा धन नहीं मिल सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आपकी किस्मत अच्छी है तो फिर आपको आसानी से गड़ा धन मिल जाएगा, लेकिन यदि आपकी किस्मत खराब है तो फिर आप कितनी भी कोशिश कर लें, आपको गड़ा धन नहीं मिलेगा।